दोस्तों स्वागत है आप सभी का Apps Point में। आज हम सीखेंगे Facebook reels पर फॉलो का ऑप्शन कैसे लाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक रील्स मैंने ओपन की है और यहाँ पर फॉलो का बटन दिया गया है। इस पर क्लिक करके मैं इस बंदे को फॉलो कर सकता हूँ। तो इसी तरह से आप भी अगर facebook पर रील्स अपलोड करते हैं और फॉलो का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो कैसे आप इसे एनेबल करेंगे, ये सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ। इससे दोस्तों क्या होगा, आपके facebook पर फॉलोअर्स बढ़ेंगे। ठीक है, तो ये सेटिंग करने के लिए आपको क्या करना है, ऊपर थ्री लाइन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको नीचे सेटिंग एंड प्राइवेसी में आ जाना है। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर आपको सेटिंग पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी रील्स, आप देख सकते हैं रील्स वाली सेटिंग पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर दोस्तों ये फ्रेंड्स पर सेट होगा तो आपको इसे पब्लिक पर कर देना है। पब्लिक पर सेट करने के बाद दोस्तों आपकी Facebook reels पर फॉलो का बटन आ जाएगा। अगर आपका पहले से पब्लिक पर सेट है या पब्लिक पर सेट करने के बाद भी फॉलो का बटन नहीं आ रहा है तो आपको यहाँ पर दूसरी सेटिंग भी कर लेना है। रील्स के नीचे आपको एक सेटिंग मिलेगी फॉलोअर्स एंड पब्लिक कंटेंट, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर भी आपको सेम काम करना है। ये फ्रेंड पर होगा, आपको इसे पब्लिक पर कर देना है। इसके बाद यहाँ पर नीचे जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं सभी को आपको पब्लिक पर सेट कर देना है। इसके बाद दोस्तों क्या होगा, जो आपकी रील्स है Facebook reels, उस पर फॉलो का बटन आ जाएगा। इतनी सेटिंग कर लीजिए, हंड्रेड परसेंट फॉलो का बटन आ जाएगा। इसके बाद भी अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है, कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, हम आपकी हेल्प जरूर करेंगे। अगर आप आगे भी ऐसी ही वीडियो देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को Subscribe कर लो, साथ में बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट कर दो ताकि हमारी नई वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपको मिल जाए। वीडियो को शेयर कर दो व्हाट्सएप facebook पर। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, बाय।